तो हेलो इंजीनियर, स्वागत है आपका फिर से एक बार। मैं हूं इंजीनियर टिकेश कुमार और आज हम लोग देखने वाले हैं consolidation of soil. तो पिछले वीडियो में हमने समझा Compaction क्या होता है, अब एक नई बला आई है जिसको हम लोग बोलेंगे consolidation, और ये consolidation क्या है इसको हम लोग समझेंगे। तो वीडियो में जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। देखिए, तो कभी भी कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर हम बनाते हैं, सॉइल पे जब लोडिंग लगती है तो कितना भी हम उसको Compaction दें उसके बाद भी एक सेटलमेंट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं consolidation. तो यहाँ पे हम सेटलमेंट को टोटल तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। उसमें जो है आपका सबसे पहला आता है उसको हम लोग इमीडिएट सेटलमेंट कहते हैं, उसके बाद आपका आता है फर्स्ट डिग्री सेटलमेंट और उसके बाद आता है आपका सेकंड डिग्री सेटलमेंट। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे सॉइल को हमने दो तरीकों से बांटा हुआ है, एक Compaction जिसको हम बोल रहे हैं और एक है consolidation. तो ये जो Compaction जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा, बहुत अच्छे से देखा, इसको हम लोग बोलते हैं इमीडिएट सेटलमेंट। ऐसा सेटलमेंट जिसको हम लोग जो है इमीडिएटली सॉइल का लेयर दिया, लेयर देने के बाद उसमें रोलिंग के मदद से, टेम्पर की मदद से कॉम्पैक्ट करने की कोशिश हमने किया और उसके बाद जब स्ट्रक्चर बन जाता है उसके बाद जो सस्टेन लोड होता है, स्टैटिक लोड की वजह से जो सॉइल पे और कंप्रेस होता है और, और सेटलमेंट जो आता है उसको हम लोग बोलते हैं consolidation. और इस consolidation को भी हमने दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, एक को हम लोग बोलते हैं प्राइमरी consolidation और दूसरे को बोलते हैं हम लोग सेकेंडरी consolidation. तो यहाँ पे आपको समझने वाली बात यह है कि हमारा Compaction में और consolidation में क्या-क्या होता है, इसकी डिफरेंस हम लोग देखेंगे आगे। लेकिन सबसे पहले समझते हैं कि इनिशियल जो Compaction होता है उसमें क्या होता है। तो जैसे कि मैंने बताया था आपको, Compaction में एयर का एक्सपेल आउट होता है। जैसे हमने लोड लगाया तुरंत वहां से वॉइड से एयर जो है वो हटते हैं और वहां पे कंप्रेशन जो है लगता है और सॉइल जो है थोड़ा सा कंप्रेस होता है और सेटल होता है। और वैसे ही आपका consolidation की बात करूं तो यहां पे आपका फुल्ली सैचुरेटेड सॉइल होता है और जहां से आपका वॉइड में से वाटर का एक्सपेल आउट जो होता है उसके वजह से जो सॉइल में सेटलमेंट आता है उसको हम लोग बोलते हैं प्राइमरी consolidation. और उसके बाद आता है हमारा सेकेंडरी consolidation. सेकेंडरी consolidation कैसे होता है? सेकेंडरी consolidation में है जो सॉइल के पार्टिकल जो है छोटे छोटे पार्टिकल से बने होते हैं और उस सॉइल के पार्टिकल्स का रीअरेंजमेंट होता है जिसकी वजह से सेकेंडरी consolidation जो है वो होता है। चलिए,
आज इस कॉम्पिटिटिव जॉब मार्केट में जहां जॉब पाना मुश्किल है, वहीं सिविल गुरुजी से ट्रेंड इंजीनियर्स अच्छी करियर ग्रोथ कर रहे हैं, क्योंकि सिविल गुरुजी की ऑनलाइन ट्रेनिंग डिजाइन की गई है इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, जहां आप एक्सपर्ट ट्रेनर के साथ सीखते हैं एस्टिमेशन निकालना, सर्वेइंग करना, क्यूएस एंड आरए निकालना, बीबीएस निकालना, बिल बनाना, कॉन्ट्रैक्ट एंड टेंडरिंग के साथ और भी इंपॉर्टेंट स्किल्स आपके टाइम शेड्यूल की फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से और इंडिया के सबसे अफोर्डेबल कॉस्ट में भी। तो अभी फोन उठाओ और कॉल लगाओ 9111001234 पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके अधिक जानकारी भी ले लो।
तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे Compaction और consolidation में क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे आप तो Compaction क्या होता है, रैपिड प्रोसेस होता है। हमने सॉइल के लेयर्स को बिछाया और तुरंत रोलिंग कर दी या टैंपिंग कर दी, तो ये होता है हमारा Compaction. लेकिन consolidation में क्या होता है, ग्रेजुअल प्रोसेस होता है।
बिल्डिंग आपका बन चुका होता है, सस्टेन लोड की वजह से धीरे धीरे उसमें जो है सेटलमेंट आता है, उसको हम लोग बोलते हैं consolidation. उसके बाद Compaction में जो वॉल्यूम रिड्यूस होता है सॉइल का, वो होता है आपका एयर के वहां से हट जाने की वजह से। वॉइड्स में जो एयर है वो एक्सपेल आउट हो जाता है, जिसकी वजह से वहां पे वॉल्यूम चेंज होता है। लेकिन consolidation में क्या होता है, वहां पे वाटर का एक्सपेल आउट होने की वजह से वहां पे वॉल्यूम में चेंज होता है। एक इंपॉर्टेंट बात और, Compaction जो है इंस्टेंटेनियस प्रोसेस होता है, तुरंत किया जाता है, लेकिन आपका consolidation जो होता है वो जो है लॉन्ग टर्म प्रोसेस होता है, काफी लंबे समय बाद जो है आपके सॉइल पे सेटलमेंट जो है वो देखा जाता है। तो जैसे कि आप जो है यहाँ पे इमेज में देखेंगे तो आपको Compaction और consolidation में क्लियर समझ में आ जाएगा कि आपको Compaction हम लोग क्या कर रहे हैं बाय मैकेनिकल मींस, जैसे कि आपका रोलर हो सकता है और उसके अलावा बहुत सारे कॉम्पैक्टिंग मैकेनिज्म या टूल्स इक्विपमेंट्स हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पे consolidation जो है ऑलरेडी कोई लोड लगा हुआ है, स्टैटिक लोड लगा हुआ है, उसकी वजह से सॉइल पे जो सेटलमेंट आएगा वो consolidation है। जैसे कि आप इस इमेज से भी इसको समझ सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे एक सिंबॉलिक इमेज जो है आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे Compaction में आपका एयर जो है, एयर की मात्रा जो है रिड्यूस हो रही है और वॉल्यूम चेंज कर रहा है सॉइल, और यहाँ पे पूरी फुल्ली सैचुरेटेड सॉइल है क्योंकि अब एयर तो एक्सपेल आउट हो ही चुका है। अब अगला जो होने वाला है वो consolidation जो होगा, यहाँ पे आप वाटर का एक्सपेल आउट होगा और कुछ मात्रा में वाटर जो है वॉइड से हटेंगे और यहाँ पे आपको सॉइल के वॉल्यूम में चेंज दिखेगा। चलिए अब बात करते हैं हम लोग compressibility और consolidation क्या है। इस पे बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है। तो यहाँ पे आप समझेंगे consolidation और compressibility. Consolidation कहने का मतलब है आसान भाषा में कि वह प्रोसेस जिससे सॉइल सेटल हो रही है, वह प्रोसेस जिससे सॉइल सेटल हो रही है, मतलब हमने लोडिंग लगाई, वाटर एक्सपेल आउट हुआ, हमारा जो वॉइड्स जो है वो कम हुए, जिसकी वजह से वॉल्यूम चेंज हुआ और जो है सेटल हुआ। ये होता है हमारा पूरा प्रोसेस consolidation. लेकिन compressibility का मतलब ये होता है कि आपके सॉइल को आप कितना कंप्रेस कर सकते हैं, आप कितना कंप्रेस कर सकते हैं by the means of loading, static loading, तो वो हमारा कहलाता है हमारा compressibility, जो कि डिपेंड करता है आपके कैसा टाइप का सॉइल है, उसमें मॉइस्चर कंटेंट कैसा है और उस पर लगाया गया लोड जो स्ट्रेस है वो कैसा है। चलिए अब इसको फाइंड करने के लिए, consolidation को फाइंड करने के लिए हम क्या करते हैं, एक ऑडियोमीटर टेस्ट करते हैं। ये ऑडियोमीटर टेस्ट जो है यहाँ पे आप इक्विपमेंट देख सकते हैं, ठीक है। अब इसका मेन काम होता है consolidation को मेजर करना, और दूसरी बात यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक मैकेनिज्म जो है ये फॉर्म करते हैं नेचुरल कंडीशन जैसा कि यहाँ पे देखो आप ये जो इमेज देख रहे हैं, यहाँ पे हमने बीच में सॉइल का सैंपल रखा हुआ है, नीचे आपको पोरस स्टोन दिखेगा जहां से अगर कंप्रेस हो सॉइल तो वहां से वाटर जो है आसानी से एक्सपेल आउट हो जाए। और ऊपर में भी कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट होता है। ऊपर जो है डायल गेज वहां पे लगा होता है जहां पे आपको सेटलमेंट जो है वो दिखाई देता है और जिसको हम लोग जो है नोट डाउन करते हैं। तो कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट जो है ऑटोमीटर टेस्ट में होता है और ये जो ऑटोमीटर टेस्ट है आपको टेस्टिंग वाले पार्ट में एक सेपरेट वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं। चलिए कुछ ऐसी बातें जिसको आपको याद रखनी चाहिए, वो कौन-कौन सी बातें हैं, तो जैसे कि आपका रेट ऑफ consolidation जो होता है कुछ चीजों पे डिपेंड करता है। पहला है आपका परमिबिलिटी ऑफ सॉइल। अगर परमिबिलिटी जो है बहुत अच्छी होगी तो सॉइल जो है ज्यादा सेटल होगा, लेकिन परमिबिलिटी कम होगी तो सॉइल की सेटलमेंट जो है कम होगा। दूसरा होता है लेंथ ऑफ ड्रेनेज पाथ। अगर आपका सॉइल का सैंपल कितना बड़ा है या फिर उसको कंप्रेस करने के बाद वाटर एक्सपेल आउट होगा, उसके लिए वो जो पाथ है कितना लंबा है।
उसके अकॉर्डिंग भी डिपेंड करेगा रेट ऑफ Consolidation. उसके अलावा आपका लोडिंग कंडीशन किस तरीके का है उस पर भी डिपेंड करेगा। और एक बात और जान जाते हैं, जैसे कि हमारा जो कोर्स ग्रेन सॉइल होता है, कोर्स ग्रेन सॉइल में जब से कि आपका ग्रेवल आ सकता है, सैंड आ सकता है, उसमें जो है आपका सेटलमेंट जो है बहुत जल्दी होता है, लेकिन, लेकिन अमाउंट ऑफ सेटलमेंट जो होता है क्ले में ज़्यादा होता है, क्योंकि क्ले में जो सेटलमेंट होता है वो इमीडिएटली तो कम होता है, लेकिन ओवर द टाइम जब स्टैटिक लोड लगा होता है तो उसमें सॉइल के पार्टिकल्स के बीच में रीअरेंजमेंट होता है और रीएडजस्टमेंट के वजह से वहां पे जो है सेटलमेंट जो है ज्यादा देखा जाता है। और एक चीज और होता है, जो भी हमारा ग्रेवल सॉइल होता है जिसमें जो है पार्टिकल्स बड़े होते हैं, वहां पे जो परमेबिलिटी ज्यादा होती है, जिसकी वजह से वहां पे सेटलमेंट जल्दी होता है लेकिन लेस अमाउंट पे होता है। लेकिन वहीं पे क्ले पे जो है वॉइड्स जो है वो नंबर ऑफ वॉइड जो है ज़्यादा होता है, इस वजह से वहां पे जो सेटलमेंट स्टैटिक लोड की वजह से काफ़ी ज़्यादा देखा जाता है ओवर द टाइम. तो इस Consolidation के फिनोमिना को समझने के लिए 1922 में टर्जागी ने एक मॉडल बनाया और इस मॉडल को बोलते हैं spring piston model. Spring piston model को हम लोग स्प्रिंग एनालॉजी भी बोलते हैं। इसमें क्या करते हैं, एक सिलेंडर बना हुआ है जिसके अंदर पूरा पानी भरा हुआ है और उसमें जो है स्प्रिंग है, और यहाँ पे जो हम क्या करते हैं, एक जो है एक आउटलेट देते हैं ताकि वहां से पानी जो है एक्सपेल आउट हो सके, और हम अचानक से वहां पे लोडिंग देते हैं। तो सबसे पहली बार जब लोडिंग आती है तो उसको जो है पूरा वाटर जो है उसका लोड को लेता है, और जैसे जैसे वो लोडिंग जो है ग्रेजुअली लगती जाती है, फिर आपका जो वाटर है वो एक्सपेल आउट होते जाता है और आप पूरा लोडिंग जो है स्प्रिंग पे आता है। और इस मैकेनिज्म से अध्ययन करके पूरा टेरजागी ने Consolidation का वन डायमेंशनल थ्योरी दिया। अब ये जो वन डायमेंशनल आप थ्योरी देख रहे हैं, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे फॉर्मूला दिया हुआ है सेटलमेंट का, तो ठीक है, तो ये फॉर्मूला से हम जो है सेटलमेंट निकालते हैं। और उसके अलावा या आप जो है यहाँ पे अरेंजमेंट देख सकते हैं स्प्रिंग एनालॉजी का, कि सबसे पहले हमने लोड लगाया तो यहाँ पे T time T is equal to zero है, तब आपको कोई भी लोड जो है यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। देन फिर क्या हो रहा है, कुछ टाइम बाद जो है लोड जो है ग्रेजुअली लग रहा है और आपका स्प्रिंग जो है क्या हो रहा है वहाँ पे कंप्रेस हो रहा है और आपका वाटर जो है एक्सपेल आउट हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से आपको जो दिख रहा है। और इन्फिनाइट टाइम्स में क्या होता है, थ्योरेटिकली अगर हम बोले तो इन्फिनाइट टाइम्स में जो है पूरा टोटल सेटलमेंट हमको मिलता है, बट प्रैक्टिकली कुछ टाइम बाद जो है हमको पूरा सेटलमेंट जो है वो देखने को मिलता है। तो यहाँ पे कुछ टेरजागिस ने अपना जो है असम्पशन दिया हुआ है, उस एजम्पशंस के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे पूरे टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है। जैसे कि इन्होंने बोला कि सॉइल जो है होमोजीनियस होगा, आइसोट्रॉपिक होगा और कंप्लीटली सैचुरेटेड होगा। वहीं पे सॉइल को बोला गया कि इनकम्प्रेसिबल है और यहाँ पे बोला गया कि आपका जो लोड लगेगा वो वर्टिकल लगेगा। उसके अलावा बोला कि वन डायमेंशनल ड्रेनेज होगा। वन डायमेंशनल ड्रेनेज होगा मतलब जो है वो जो है एरिया अपना चेंज नहीं करेगा, लेकिन वॉल्यूम चेंज कर सकता है डेप्थ में। और इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे एजम्पशन जो है वो दी गई हैं और सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है जो है डार्सिस लॉ को ये जो है फॉलो करेगा। तो ये सारी जो एजम्पशंस है टर्जागिस ने दिया हुआ है। इसके अलावा हम जानते हैं डिग्री ऑफ Consolidation क्या होता है। डिग्री ऑफ Consolidation कहने का मतलब ये होता है कि आपका सॉइल कितना कंप्रेस हुआ है एट एनी टाइम। मतलब हम एक पर्टिकुलर टाइम पे अगर देखें तो वो जो सॉइल है कितना कंप्रेस हुआ है उसको परसेंटेज में अगर दिखाते हैं तो उसी को हम लोग बोलते हैं डिग्री ऑफ Consolidation. और ये जो डिग्री ऑफ Consolidation है इसको फाइंड करने के लिए हमारे पास तीन फॉर्मूले होते हैं।
एक फॉर्मूला तब मिलता है हमको जब हमको सेटलमेंट पता हो, एक फार्मूला हमको तब मिलता है जब वॉइड रेशियो पता हो, और एक फार्मूला तब मिलता है जब हमको पोर प्रेशर पता हो। यहाँ पे आप देख रहे हैं परसेंटेज ऑफ consolidation निकाल रहे हैं, यहाँ पे डेल्टा एच और डेल्टा कैपिटल एच आपको दिख रहा है, यहाँ पे ई नॉट और ई दिख रहा है, यहाँ पे यू आई और यू दिख रहा है। ये सब क्या है? डेल्टा एच जो है एट एनी टाइम जो सेटलमेंट हुआ है वो है, और आपका डेल्टा एच जो है कैपिटल एच वाला ये फाइनल सेटलमेंट है। यहाँ पे ई नॉट और ई जो दिख रहा है, ई नॉट आपका इनिशियल वाइड रेशियो है, ई आपका नेचुरल वाइड रेशियो और ई हंड्रेड आपका फाइनल वाइड रेशियो है। वहीं पे आप यू आई देखेंगे तो ये जो क्या है आपका पोर प्रेशर है फाइनली। तो इस तरीके से ये तीन फॉर्मूले जिसके थ्रू जो है हम consolidation का परसेंटेज निकाल सकते हैं। चलिए एक टर्म और आता है जिसको हम लोग बोलते हैं ओसीआर। ओसीआर का मतलब होता है ओवर consolidation रेशियो। ये क्या होता है? अब देखो ये ओसीआर is equal to लिखा हुआ है कि maximum applied effective stress in past divided by present applied effective stress. अब यहां पे देखो कहीं पे आपने देखा होगा जैसे अमेरिका है वहां पे बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनती है, काफी हाई राइज बिल्डिंग बनता है। लेकिन वहीं पे अगर मैं बोलूं क्या उत्तराखंड वाले पार्ट में या इंडिया के नॉर्दर्न वाले पार्ट में आप उतनी हाई राइज बिल्डिंग बना पाएंगे क्या? तो ये कॉमनली देखा नहीं जाता है, क्योंकि यहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है आपका ओवर कंसोलिडेटेड और नॉर्मली कंसोलिडेटेड सॉइल का। ओवर कंसोलिडेटेड सॉइल ऐसा सॉइल होता है जहां पे पहले कभी लोडिंग लगी रही होगी, पास्ट में इतना लोडिंग लगा होगा कि हम प्रेजेंट में उतना लोडिंग अभी नहीं लगा रहे हैं। जैसे कि आपका अमेरिका वाला पार्ट जो है काफ़ी साल पहले बहुत सारे बर्फ के चादर से ढका हुआ था, मोटी मोटी बर्फ के चादर से ढका हुआ था, जिसके वजह से वहां का सॉइल जो है काफ़ी ज़्यादा कंप्रेस है, सेटल्ड है। और इसलिए वहां पे सॉइल जो है स्टीफ है, इसकी वजह से आप जो है बड़ी से बड़ी बिल्डिंग जो है, हाई राइज बिल्डिंग जो है वहां पे आसानी से बना लिया जाता है। लेकिन ऐसे दूसरी जगह की बात करें जैसे कि आपका सऊदी अरेबिया वाला पार्ट है जहां पे रेत पे जो घर बनाया जाता है उसके लिए काफी ज्यादा रेमेडीज जो है वो लिया जाता है। वहां पे आपका compaction consolidation जो है काफी अच्छे तरीके से कराने के बाद, वहां पे अच्छा फाउंडेशन देने के बाद जो है आपका बिल्डिंग को बनाया जाता है। तो यहां पे आपको समझने की जरूरत है नॉर्मली कंसोलिडेटेड सॉइल और ओवर कंसोलिडेटेड सॉइल, और इसी के रेशियो को हम लोग क्या बोलते हैं, ओसीआर बोलते हैं। तो यहां पे आपको अगर बोला जाएगा कि अगर आपका वैल्यू एक से ज्यादा आएगा, इसका मतलब यह है कि आपका पास्ट में लगा हुआ इफेक्टिव स्ट्रेस ज्यादा था उस सॉइल पे और प्रेजेंट में लगा हुआ इफेक्टिव स्ट्रेस कम है, इसका मतलब यह है कि ये जो है ओवर कंसोलिडेटेड सॉइल कहलाएगा। उसके बाद अगर मेरा पास्ट और प्रेजेंट दोनों में अगर लगने वाली इफेक्टिव स्ट्रेस बराबर है तो इसको हम लोग बोलेंगे नॉर्मली कंसोलिडेटेड सॉइल। और यहीं पे अगर मैं बात करूं कि आपका पास्ट में लगा हुआ लोड कम हो जाए प्रेजेंट में लगे हुए लोड से, तो यहां पे इसको बोलेंगे हम लोग अंडर कंसोलिडेटेड सॉइल। तो एक एग्जांपल के थ्रू हम लोग समझते हैं, जैसे कि आपका ये ताजमहल बना हुआ है, इस ताजमहल को तोड़ के कुछ और यहां पे बनाया जाए तो यहां पे ऑलरेडी लोडिंग लग चुकी हुई है। देन फिर हम अगर कोई लोड यहां पे लगाते हैं और ये ताजमहल की लोडिंग जितनी उस सॉइल पे आ रही थी उससे कम आएगी दूसरे स्ट्रक्चर की लोडिंग, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे ओवर कंसोलिडेटेड सॉइल। वहां का सॉइल जो है काफी ज्यादा स्टीफ है, ऑलरेडी सेटल्ड है, वहां पे consolidation जो है हो चुका है। लेकिन यहीं पे अगर मैं बात करूं एग्रीकल्चर फॉर्म का, तो एग्रीकल्चर फॉर्म में क्या होता है, कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर का कोई भी लोडिंग जो है नहीं लगा होता है। अगर आप वहां पे फ्रेश कोई बिल्डिंग बनाएंगे तो वहां पे लोड ज्यादा लगेगा और इसके वजह से इसको हम लोग बोल सकते हैं अंडर कंसोलिडेटेड सॉइल या फिर नॉर्मली कंसोलिडेटेड सॉइल। तो I hope आपको ये जो है समझ में आया होगा, consolidation का कॉन्सेप्ट जो है आपके दिमाग में अच्छे से घुस गया होगा। तो इंजीनियर्स इससे रिलेटेड आपको कोई भी डाउट आता है तो आप जो है नीचे कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन लिख सकते हैं, मैं आपके सारे प्रॉब्लम का सॉल्व करूंगा।
और आपको इसी तरीके के टॉपिक्स पे और भी नए वीडियोस चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो इंजीनियर्स तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए सिविल गुरु के साथ। धन्यवाद।